सुप्रभात बच्चों, मैं स्वाती श्रीवास्तव आपका हिंदी कक्षा में स्वागत करती हूँ। आज का विषय है संयुक्त व्यंजन। लेकिन अपना पाठ शुरू करने से पहले आप सबसे यह अनुरोध है कि हमारे स्कूल की ऑफिशियल चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक और शेयर करें तथा चैनल संबंधित नई जानकारियों को प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को दबाएँ। धन्यवाद। बच्चों, आज की पाठ संख्या है ग्यारह और पाठ का नाम है संयुक्त व्यंजन। आज मैं आप लोगों को संयुक्त व्यंजनों के बारे में बताऊंगी, लेकिन उससे पहले हम लोग कुछ और जानते हैं। बच्चों, आप सब लोगों ने वर्णमाला तो पढ़ी ही होगी, उसमें क्या होते हैं? स्वर होते हैं और व्यंजन होते हैं। कौन कौन स्वर होते हैं बच्चों? छोटा आ, बड़ा आ, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा उ, बड़ा उ, रे, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, आ। ये सब क्या होते हैं बच्चों? आपके स्वर होते हैं वर्णमाला के। और बच्चों, व्यंजन कौन कौन से होते हैं? का, खा, गा, घा, ड़ा, चा, छा, जा, झा, वा, टा, ठा, डा, ढा, णा, ता, था, दा, धा, ना, पा, फा, बा, भा, मा, या, रा, ला, व, शा, श, स, ह, छ, त्र, ज्ञ। का से ज्ञा तक आपके व्यंजन होते हैं बच्चों। और इन्हीं व्यंजनों में से कुछ क्या होते हैं? संयुक्त व्यंजन, जो मैं आज आपको पढ़ाऊंगी। तो हम लोग जानते हैं सबसे पहले संयुक्त व्यंजन की परिभाषा। तो बच्चों, संयुक्त व्यंजन वे व्यंजन होते हैं जो दो या दो से अधिक व्यंजनों से मिलकर बनते हैं, तो उनको क्या कहते हैं? संयुक्त व्यंजन। मतलब जो दो व्यंजनों से मिलकर बने या उससे अधिक व्यंजनों से मिलकर नए व्यंजन बनते हैं, उनको क्या कहते हैं? संयुक्त व्यंजन। तो हम लोग जानते हैं संयुक्त व्यंजन कौन-कौन से होते हैं। बच्चों, संयुक्त व्यंजन चार होते हैं, छ, त्र, ज्ञ और श्री। तो हम लोग आज अभ्यास कार्य के द्वारा ये जानेंगे कि ये किन दो व्यंजनों से मिलकर बनते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये देखिए, देखिए और समझिए। जो आपका छ होता है, क्षत्रिय वाला छ होता है, वो का, का में नीचे र की मात्रा प्लस शा, इससे मिलकर क्या बनता है बच्चों? छ। का, का में रा की मात्रा प्लस शा, सो इससे मिलकर क्या बनता है बच्चों? छ। त्र, त्र किन दो व्यंजनों से मिलकर बनता है? ता, ता में रा प्लस रा, तो इससे मिलकर क्या बनता है बच्चों? त्र।
ज्ञा। ज्ञा किन दो व्यंजनों से मिलकर बनता है बच्चों? जा जा में रा की मात्रा प्लस हुआ, इनसे मिलकर क्या बनता है बच्चों? ज्ञा। और श्री, श्रमिक वाला श्री, ये किससे मिलकर बनता है बच्चों? शाह, शरीफा वाला शाह, नीचे रा की मात्रा प्लस रा, इससे मिलकर क्या बनता है बच्चों? श्री। तो आप लोगों को समझ में आया कि ये किन दो व्यंजनों से मिलकर बनते हैं बच्चों? अब हम लोग कुछ इन व्यंजनों से मिलकर कुछ शब्द बने होते हैं, उनके बारे में जानेंगे। तो बच्चों, छा से क्या होता है? क्षत्रिय। ये देखिए, क्षत्रिय। क्षत्रिय माने योद्धा, जो युद्ध करते थे पुराने समय में, उनको क्या कहते थे? क्षत्रिय। कक्षा, जिस कक्षा में आप लोग पढ़ते हैं उसको क्या कहते हैं? कक्षा। तो इनमें कौन सा संयुक्त व्यंजन आया बच्चों? छा। अब हम लोग आगे के व्यंजनों के बारे में पढ़ेंगे। आगे का है बच्चों व्यंजन त्रा। त्रा से क्या होता है? पत्र, और ये क्या बना है? त्रिशूल। तो पत्र और त्रिशूल में कौन सा संयुक्त व्यंजन आता है? त्रा। ठीक है बच्चों, अब आगे देखते हैं। आगे का आपका संयुक्त व्यंजन है ज्ञा। तो ज्ञा से क्या होता है? ज्ञानी। जो बहुत विद्वान व्यक्ति होते हैं वो क्या होते हैं? बहुत ज्ञानी होते हैं। और उसके बाद यज्ञ। देखिए इस चित्र में सब लोग यज्ञ कर रहे हैं। यज्ञ मीन्स हवन। तो यज्ञ और ज्ञानी किस संयुक्त व्यंजन से मिलकर बना है बच्चों? ज्ञा से। ठीक है बच्चों, अब देखिए शा। शा से मिलकर जो शब्द बनते हैं वो हैं श्रमिक। देखिए बच्चों, यहाँ पे ये श्रमिक है ना, मतलब ये एक मजदूर है जो काम कर रहा है, तो मजदूर को और क्या बोलते हैं बच्चों? श्रमिक। और श्रवण, श्रवण कुमार की कहानी आप लोगों को पता ही होगी कि वो अपने माँ बाप को अपने कंधे पर कांवड़ के द्वारा ले जा रहे थे और चारों तीर्थ की यात्रा के लिए। ठीक है, तो इनका नाम क्या था बच्चों? श्रवण। तो शाह से क्या बन गया बच्चों? श्रमिक और श्रवण। ठीक है बच्चों, अब हम लोग कुछ अभ्यास कार्य तो कर चुके हैं, अब मैं आपको कुछ गृह कार्य दे रही हूँ। ठीक है बच्चों, तो ये आपका गृह कार्य है। आप लोगों को क्या करना है, संयुक्त व्यंजनों की सहायता से आपको दो दो शब्द लिखने हैं। ठीक है, अभी मैंने आपको शब्द बताए ही हैं, तो उन शब्दों से आप इन संयुक्त व्यंजनों को आपको मिला के दो दो शब्द बनाने हैं, ठीक है। एक त्रा से बनाना है और एक ज्ञा से बनाना है। तो त्रा से आपको अपनी उत्तर पुस्तिका में दो शब्द लिखने हैं और ज्ञा की सहायता से जो शब्द बनेंगे वो भी आपको अपने उत्तर पुस्तिका में लिखने हैं, ठीक है बच्चों। और एक आपके लिए प्रश्न और है, ये प्रश्न है संयुक्त व्यंजन कौन-कौन से होते हैं, उनको लिखिए। अभी मैंने आपको बताया ना कौन-कौन से संयुक्त व्यंजन होते हैं, तो आपको वहाँ यहाँ पे अपने उत्तर पुस्तिका में उसको लिखना है, ठीक है बच्चों। तो मुझे लगता है आपको अच्छी तरह संयुक्त व्यंजन समझ में आ गए होंगे। तो हम लोग अब अगली कक्षा में मिलते हैं बच्चों, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद बच्चों।